एक बात याद रखना, कभी भी घमंड में ना या अहंकार में अपना सर ऊंचा मत उठाइएगा। आप सभी याद रखिएगा, जिनको स्वर्ण पदक मिलता है ना, पदक पाते समय वह भी अपना सर झुकाते हैं। और घमंड क्यों करना जब आप सभी को पता है जो भी हमें आज मिला है, जो भी हमारे पास है, जिसके ऊपर घमंड कर रहे हैं, वो कुछ दिन का ही मेहमान है, क्योंकि एक दिन तो हम सभी को यहां से जाना ही है। तो क्यों ना सभी से प्रेम से अच्छे से व्यवहार से रहे, ताकि जाने के बाद भी जो लोग हैं हमें याद करें। ऐसा मेमोरी आपको बनाना है अपने लाइफ में। और क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा, ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट या प्रैक्टिस सेट आप success key98.net पर जाकर आप सभी दे सकते हैं, ठीक है। वहां से अगर 349 वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आपको रेलवे, एसएससी और बैंक हर एग्जाम का मॉक टेस्ट आपको दिया जाएगा, ताकि एग्जाम से पहले आप सभी जज कर पाओ कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं। और जो टेस्ट है आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मिल जाएगा। और एक बात बोलूंगा आप सभी को, कल रात को 9 बजे मैंने एक वीडियो डाला था एनटीपीसी के एग्जाम को लेकर, डेट को लेकर, और सरकार कुछ जवाब नहीं दे रही है। क्यों नहीं दे रही है जवाब, जबकि उनको जवाब देना पड़ेगा। आरपीएफ का, एएलपी का, ग्रुप डी का जो फॉर्म फिलअप किया गया था उसका पैसा भी अभी तक बहुत जन को रिफंड नहीं आया। सरकार को जवाब तो देना पड़ेगा, ऐसे फॉर्म निकालकर आप चुप नहीं रह सकते, ठीक है। एक साल हो गया, आपका कोई जवाब नहीं आया। तो कल वाले वीडियो पर यही बोलूंगा कि आप सभी गाली मत दो, लेकिन सवाल जो सरकार है उनको जवाब देना पड़ेगा। तो आप सभी कृपया गाली देने से बचिए किसी को भी, ठीक है। लेकिन सरकार गलत कर रही है और आपको समझना पड़ेगा, एजुकेशन हमारे कंट्री में वो बहुत मायने रखता है, लेकिन आप सभी एजुकेशन का मजाक बनाकर रख दिए हैं, बहुत जन का साल साल बर्बाद हो रहा है। तो वीडियो देख लेना, शेयर करो वीडियो, ट्विटर पर टैग करो रेल मिनिस्टर को, ताकि जवाब दे कम से कम। ऐसे आप वोट के लिए आप वैकेंसीज निकाल नहीं सकते, बच्चों को बेवकूफ नहीं बना सकते। तो यही बोलूंगा, शेयर करिए वीडियो को, सभी को पहुंचाइए वीडियो, गाली मत दीजिए कम से कम। और एक बात आज कवर करने वाले हैं हम सभी 8 और 9 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ, ठीक है। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है।
और आज का जो पहला प्रश्न है वह यह है कि 2020 के लिए नोबेल शांति पुरस्कार के लिए किस जलवायु कार्यकर्ता को नामित यानी नॉमिनेटेड किया गया है। और आप फोटो में देख पा रहे होंगे जिस लड़की को, ये लड़की एक अलग सा आग लगा दी थी सोशल मीडिया पर जब इन्होंने क्लाइमेट के अगेंस्ट अपना आवाज उठाया था, ठीक है, और बहुत कुछ पूरी दुनिया हिल गई थी, सभी जानते हैं, और इनका सही भी था। तो इस लड़की को इस बार 2020 के लिए नोबेल शांति पुरस्कार के लिए जो है वो भी जलवायु कार्यकर्ता के रूप में जो है वो नामित किया गया है। इनका नाम क्या है तो सभी जानते हैं, इनका नाम है ग्रेटा थनबर्ग, ऑप्शन नंबर आपका डी। और एक बात याद रखिए इस क्वेश्चन से, ये किस कंट्री से है तो यह स्वीडन से है। कहां से क्वेश्चन पूछ सकता है, यह किस कंट्री से है, तो आपका आंसर क्या होगा, स्वीडन। और आज का आप सभी का पहला प्रश्न भी यहीं से निकल कर आ रहा है कि स्वीडन के प्रधानमंत्री का नाम क्या है, वहां का मुद्रा क्या है, वहां का राजधानी क्या है। ये तीन चीज आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, किस देश ने फसलों को नष्ट करने वाले टिड्डियों को राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किए? अब थोड़ा आप क्वेश्चन समझ लो, यहां पर बोल क्या आ रहा है, आपने देखा होगा छोटे छोटे कीड़े जो फसल को बर्बाद करते उड़ते हैं झुंड में, वो कीड़े जो है उस देश के बहुत सारे फसल को बर्बाद कर रहे हैं। इसीलिए वहां की सरकार ने क्या किया है, राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया है टिड्डियों को लेकर। और वो देश कौन सा है तो वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, पाकिस्तान। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश ने वायु जनित कणों से सभी प्रकार के व्यक्तित्व सुरक्षा उपकरण, कपड़े और मास्क के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया गया? व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, कपड़े, मास्क के ऊपर जो है, मास्क के निर्यात के ऊपर जो है वो प्रतिबंध लगा दिया गया है। थोड़ा क्वेश्चन को समझना आप सभी को पता है चाइना से जो कोरोना वायरस है बहुत तेजी से फैल रहा है और इंडिया बोलती है जितना भी प्रोटेक्शन का सामान है वो एक्सपोर्ट करने के लिए बिल्कुल भी जो है वो बैन कर दिया है, ताकि आगे चलकर इंडिया में ही खुद की कमी ना हो जाए ये सब चीजों को लेकर, इसीलिए सरकार ने इन सब सामानों पर बैन लगा दिया है। क्या है आंसर हमारा इंडिया, और सही भी है, आगे चलकर ऐसा ना हो कि बाहर हम भेज रहे, बाहर भेज रहे, खुद के देश में खुद के लोगों को प्रॉब्लम हो जाए और ना मिले ये सब चीज। अगला प्रश्न हमारे सामने है, फिंच रेटिंग, फिंच एजेंसी के अनुसार वित्तीय वर्ष 2021 के लिए इंडिया का जीडीपी ग्रोथ कितना प्रतिशत तक रहने वाला है? तो फिच एजेंसी के अनुसार वित्तीय वर्ष 2021 के लिए इंडिया का जीडीपी जो रहने वाला है वो 5.6% रहने वाला है। ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य की सरकार ने अवैध बिक्री की जांच के लिए ऑनलाइन लॉटरी योजनाओं की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया? और बिल्कुल सही है, ये सब ऑनलाइन लॉटरी वगैरह पर बैन लगना चाहिए और ऐसा करने वाला सरकार है आपका option number D Punjab. Punjab के सीएम कौन है? श्री कैप्टन अमरिंदर सिंह। राज्यपाल श्री वीपी सिंह बंदोरे और कैपिटल तो वो है आपका चंडीगढ़। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत का सबसे बड़ा ग्रामीण तकनीकी महोत्सव जिसका नाम क्या है? अंत प्रज्ञा 2020 का किस राज्य में आयोजन किया जाएगा? ये भारत का सबसे बड़ा ग्रामीण तकनीकी महोत्सव जिसका नाम क्या है? अंत प्रज्ञा 2020 का आयोजन करने वाला राज्य है आपका तेलंगाना। ऑप्शन नंबर आपका सी। और वहां का राजधानी क्या है? तो वो है आपका हैदराबाद। राज्यपाल कौन है? तो वहां के राज्यपाल है आपका तमिलसाई साउंडराजन। और वहां के मुख्यमंत्री कौन है? के चंद्रशेखर राव। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत की पैरा ओलंपिक समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? और उनका नाम है, खुद पैरा ओलंपिक एथलीट्स रह चुकी हैं, जिनका नाम है आपका Deepa Malik. Option number D. इन्हीं को प्रेसिडेंट बनाया गया है para Olympic committee of India का। ठीक है, एग्जाम में पूछेगा पैरा ओलंपिक समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे जो है वो चुना गया है, तो उनका नाम है दीपा मलिक। अगला प्रश्न हमारे सामने, केनरा बैंक, कुछ दिन दो दिन पहले मैंने आपको बताया था वहां के जो एमडी और सीईओ हैं जो रिटायरमेंट हो चुके हैं, और अभी केनरा बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो उनका नाम है आपका एलवी प्रभाकर। ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, सातवें एमएसएमई यानी micro small medium enterprise excellence award for most promising brand 2019 का खिताब किसने जीता है? यानी सबसे विश्वसनीय ब्रांड के रूप में किसने खिताब जीता है? और वो है आपका अमूल्य मिक्का। ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने, किस राज्य की सरकार ने PMMVY के कार्यान्वयन के लिए पहला स्थान प्राप्त किया है? अब थोड़ा मैं समझाऊंगा इसका फुल फॉर्म, पहले आप देख लो। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, अब ये है क्या, इसके अंदर क्या था ना, जो भी महिला प्रेग्नेंट है, गर्भवती है, और उनके फैमिली में बच्चा होता है तो उनको 5000 रुपए की सहायता और बहुत सारी सहायता जो है उनको अलग अलग प्रकार का उनको दिया जाएगा। इस मामले में कौन सा राज्य जो है वो सर्वश्रेष्ठ रहा, टॉप पर रहा? तो वो राज्य है आपका मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर आपका डी। और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? कमलनाथ। राज्यपाल लालजी टंडन। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका भोपाल। अगला प्रश्न हमारे सामने, 3000 मील की यात्रा पूरी करके अंटलांटिक महासागर के पार जाने वाले पहले बधिर व्यक्ति कौन बन गए? अब बधिर व्यक्ति किसको बोलते हैं, डीप पर्सन किसको बोलते हैं, यह भी आप जान लो। ये वो व्यक्ति होते हैं जो सुन नहीं पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं। वो व्यक्ति कौन है जो 3000 मील की यात्रा पूरी कर कर अटलांटिक महासागर को पार करने वाले पहले व्यक्ति बन गए? और वो व्यक्ति है आपके एमओ ब्रायन, ऑप्शन नंबर आपका डी। और एक बात, इनका उम्र बता दूं आप सभी को, 60 साल इनका उम्र है। कितना? 60 साल, जो बहुत बड़ी बात है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, नासा ने 16 साल की सेवा के बाद दूरबीन का विघटन किया है, यानी दोबारा से इसको लेकर आए हैं अपने सेवा के लिए। उस दूरबीन का नाम आपको बताना है और उस दूरबीन का नाम है आपका Spitzer space telescope, option number आपका बी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, वर्ष के पुरस्कार के उद्घाटन बीबीसी स्पोर्ट्स वोमेन के लिए किसे नामित किया गया है? किसे नामित किया गया, यानी किसे नॉमिनेटेड किया गया है BBC sports women of the year के अवार्ड से? किसको नॉमिनेटेड किया गया है? तो बहुत सारी महिला है, लेकिन ऑप्शन में है जो है वो है आपके मैरी कॉम। ठीक है, तो आंसर आपका मैरी कॉम होगा। और मैरी कॉम के साथ साथ विनेश फोगाट, पीवी सिंधु, दुती चंद, मानसी जोशी, इन सबको नॉमिनेटेड जो है वो किया गया है। और कौन विजेता रहेगी इसका जो अनाउंसमेंट है वो अगले महीने 8 तारीख को किया जाएगा, तो मैं आपको इंफॉर्मेशन जो है वो दे दूंगा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, लॉरियस स्पोर्ट्स मोमेंट अवार्ड के लिए किससे शॉर्टलिस्ट किया गया है? और उनका नाम है आपका सचिन तेंदुलकर, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने, वर्ल्ड कैंसर डे सभी को पता है 4 फरवरी को हम सभी मनाते हैं। आपको बताना है 2020 का थीम यानी विषय क्या है। तो जो 2020 का विषय है वह है आपका I am I will, मैं हूं और मैं करूंगा। इस बार का विषय है वर्ल्ड कैंसर डे 2020 का, जो 4 फरवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न हमारे सामने, सरकार ने जनता के लिए कौन सा उद्यान खोलने का फैसला किया है और यह 5 फरवरी से 8 मार्च तक खुला रहेगा, और वह गार्डन कौन सा है? मुगल गार्डन है।
5 से 8 मार्च तक खुला रहेगा और 8 मार्च से 11 मार्च तक जो है वह हर्बल गार्डन भी, हर्बल गार्डन जिसको हम लोग टेक्टाइल गार्डन भी बोलते हैं, यह भी खुला रहेगा किसानों के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, एनसीआरबी के रिपोर्ट के अनुसार सबसे अधिक लापता महिला जो है वो किस राज्य में रही है? दर्जा जो दर्ज है रिपोर्ट जारी किया गया है, यानी सबसे ज्यादा लापता महिला कौन से स्टेट में रही है, यह रिपोर्ट जारी किया गया है एनसीआरबी के द्वारा। और वो राज्य कौन सा है? तो वो राज्य है आपका महाराष्ट्र। 2017, 18 और 19 के डाटा के अनुसार सबसे लापता महिला कौन से राज्य में रही है? तो वो है आपका महाराष्ट्र। उस वक्त वहां के मुख्यमंत्री थे आपके देवेंद्र फडणवीस। अभी वहां के मुख्यमंत्री कौन है? तो उद्धव ठाकरे। राज्यपाल वहां के कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और कैपिटल क्या है वहां का? कैपिटल क्या है वहां का? तो वो है आपका मुंबई। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आप सभी को पता है ओलंपिक गेम जो होने वाला है 2020 का, वो जापान की राजधानी टोक्यो में होने वाला है। उसके लिए भारत के सद्भावना राजदूत कौन बने हैं? यानी गुडविल एम्बेसडर जो है वो भारत का किसे बनाया गया है टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए? और उनका नाम है बीसीसीआई के अध्यक्ष, जिनका नाम है सौरभ गांगुली, जिनको हम सभी प्यार से दादा बंगाल टाइगर भी बुलाते हैं। इनको बनाया गया है गुडविल एम्बेसडर टोक्यो ओलंपिक के लिए भारत की तरफ से। अगला प्रश्न हमारे सामने, कोसोवो के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? और उनका नाम है आपका एल्बिन कुर्ती, ऑप्शन नंबर आपका बी। और आज का आपका दूसरा प्रश्न यहां से निकल कर आ रहा है कि कोसोवो का मुद्रा और कैपिटल, ये दो चीज आपको कमेंट कर कर बताना है। ये आपका आज का दूसरा प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एशियाई प्रशांत केंद्रीय बैंकर का अवार्ड किसने जीता है? Asia Pacific Central Banker of the Year का अवार्ड जीतने वाले व्यक्ति का नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के राज्यपाल शक्तिकांत दास, जो गवर्नर है आपके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। ठीक है, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 8 और 9 फरवरी का। क्लास थोड़ा सा लंबा हो गया क्योंकि 2 दिन का करंट अफेयर कवर करना था। ठीक है, सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। और कल के रात वाले वीडियो पर गाली देने से थोड़ा बचो आप सभी। ठीक है, सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन आज का बहुत अच्छा हो, have a great Sunday. और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।